मैं बुक आपको रिव्यू करके दिखाने वाला हूँ, जिसका नाम है biology थर्टी के। ये बुक मैंने ऑनलाइन एक वेबसाइट के थ्रू मुझे मिली हुई है। तो चलिए आपको मैं इस बुक का पूरा कंप्लीट रिव्यू दिखाता हूँ।
ये तीन वॉल्यूम से में आता है और ये फर्स्ट वॉल्यूम है और ये क्लास एलेवेंथ और क्लास ट्वेल्थ के सारे चैप्टर्स इंक्लूड करता है। तो सबसे पहले आपको मैं कंटेंट इसका दिखाता हूँ और हमेशा की तरह डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इस बुक की आपको लिंक मिल जाएगी, वहाँ से आप इस बुक को परचेज़ कर सकते हो। तो यहाँ पे मैं आपको कंटेंट दिखा रहा हूँ, आप देख सकते हो द फर्स्ट चैप्टर क्लास इलेवेंथ का जो है वो द लिविंग वर्ल्ड है, वहाँ से स्टार्ट होता है और सारे चैप्टर जितने भी हैं क्लास इलेवेंथ में वो आप यहाँ पे देख सकते हो, सारे चैप्टर यहाँ पे इंक्लूडेड हैं। तो चलिए जो फर्स्ट चैप्टर है वो आपको मैं दिखाता हूँ द लिविंग वर्ल्ड, जिससे आप आइडिया लगा सको। अगर आप इस बुक को परचेज़ करना चाहते हो तो उसके बाद आप डिसाइड कर लोगे कि आप ये बुक कैसी है। तो मैंने चैप्टर फर्स्ट ओपन कर लिया द लिविंग वर्ल्ड। सबसे पहले आपको यहाँ पे सिलेबस जो नीट एंट्रेंस एग्जाम का होता है सबसे पहले वही आपको देखने को मिल जाता है। उसके बाद यहाँ पे जो क्वेश्चंस हैं वो previous year क्वेश्चंस हैं इसमें, और कुछ एक्सक्लूसिव क्वेश्चंस भी इसमें इंक्लूड करे गए हैं जो NCERT text book के अकॉर्डिंग हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो जो चैप्टर जो भी क्वेश्चंस हैं वो टॉपिक वाइज अरेंज मिलते हैं आपको। सबसे पहले आप देख सकते हो C B S E P M T जो पहले होता था उसके क्वेश्चंस आपको मिलेंगे, और जो डिफरेंट मेडिकल एंट्रेंस पहले होते थे उसके उसके भी क्वेश्चन आपको साथ में मिलते हैं। और क्वांटिटी की अगर मैं बात करता हूँ तो आपको बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस पर चैप्टर आपको मिलते हैं। जैसे कि आप देख सकते हो कि NCERT जो text book है द लिविंग वर्ल्ड वो छोटा सा चैप्टर है, स्टिल यहाँ पे आप देखो क्वेश्चंस कितने हैं, क्वेश्चंस के नंबर यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा हैं। तो आपको वैरायटी ऑफ क्वेश्चंस मिलते हैं प्रैक्टिस करने के लिए, और आप देख सकते हो बहुत सारे क्वेश्चंस हैं। उसके बाद में यहाँ पे आपको सॉल्यूशंस भी सही से मिल जाते हैं, काफ़ी अच्छे से एक्सप्लेन करा गया है। यहाँ पे आप देखो मैक्सिमम क्वेश्चंस के आपको सॉल्यूशन यहाँ पे मिलेंगे, जिससे अगर आप सेल्फ स्टडी करते हो तो आपको ये काफ़ी बेनिफिशियल होता है। तो ये फर्स्ट चैप्टर आप देख लो, इस तरीके से सॉल्यूशन कंप्लीट दिए गए हैं। ऐसे ही नेक्स्ट चैप्टर जो है उसमें भी इसी तरीके का कंटेंट आपको मिलेगा, चैप्टर वाइज टॉपिक वाइज चीज़ें मिल जाती हैं आपको। अगर ये वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक कर दो, इस चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसे ही bookreview वीडियोस के लिए। और मैं मिलता हूँ आपको किसी नेक्स्ट वीडियो में किसी और bookreview के साथ में।